Akashwani Bhopal से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NarendraModi अब से कुछ देर बाद संयुक्त राष्ट्र महासभा के अधिवेशन को करेंगे संबोधित। पर्यटन के क्षेत्र में प्रदेश को मिले दस राष्ट्रीय पुरस्कार। झाबुआ में चुनावी तैयारियाँ जोरों पर, अब तक बारह लाख से ज्यादा की शराब जब्त। और राजगढ़ में कुपोषण के खिलाफ शुरू हुआ शेम फ्री राजगढ़ अभियान। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NarendraModi आज शाम न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा के चौहत्तरवें अधिवेशन को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी के रात आठ बजे से नौ बजे के बीच सत्र को संबोधित करने की संभावना है। प्रधानमंत्री अपने संबोधन में गरीबी हटाने, सुलभ स्वास्थ्य देखभाल और आतंकवाद तथा जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए अपनी सरकार के प्रमुख उपायों की चर्चा कर सकते हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि प्रधानमंत्री के संबोधन में पाकिस्तान से चलाए जा रहे आतंकवाद के अलावा वैश्विक स्तर पर आतंकवाद से निपटने की एकजुट कार्रवाई का विशेष रूप से उल्लेख होगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रधानमंत्री का संबोधन ऐसे समय हो रहा है जब भारत विश्व स्तर पर अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए तैयार है। लगभग सभी अंतर्राष्ट्रीय मानकों और रैंकिंग में भारत की स्थिति में महत्वपूर्ण सुधार हुआ है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने आज नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार कार्यक्रम में मध्य प्रदेश को पर्यटन की विभिन्न श्रेणियों में दस राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए। ये पुरस्कार प्रदेश के पर्यटन सचिव फैज अहमद किदवई ने प्राप्त किए। मध्य प्रदेश पर्यटन को बेस्ट एडवेंचर स्टेट, विदेशी भाषा में प्रकाशन में उत्कृष्टता, सर्वश्रेष्ठ पर्यटन संवर्धन प्रचार सामग्री, सर्वश्रेष्ठ स्मारक, बेस्ट वाइल्ड लाइफ गाइड, सर्वश्रेष्ठ हेरिटेज सिटी, हवाई अड्डा, स्वच्छता पुरस्कार, पर्यटक परिवहन ऑपरेटर, हेरिटेज होटल सहित कुल दस श्रेणियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रदान किए गए हैं। इधर मुख्यमंत्री Kamalnath ने आज Bhopal में बताया कि प्रदेश के तीन शहरों ओमकारेश्वर, Indore, उज्जैन को पर्यटन के क्षेत्र में विश्वव्यापी बनाया जाएगा ताकि विश्व के लोग भी इन पर्यटन स्थलों को देख और जान सकेंगे। पर्यटन नगरी खजुराहो में भी आज पर्यटकों को पुष्प गुच्छ देकर स्वागत किया गया। विधानसभा अध्यक्ष एनपी प्रजापति ने कहा है कि संसदीय प्रक्रिया में नवाचार की प्रासंगिकता आज के संदर्भ में अपरिहार्य है। युगांडा की राजधानी कंपाला में राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन के शुभारंभ के मौके पर उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की प्रयोगधर्मिता प्रभावी संसदीय प्रक्रिया के लिए प्रामाणिक होगी। छब्बीस सितंबर से शुरू हुआ ये सम्मेलन कल समाप्त होगा। सम्मेलन में विधानसभा के प्रमुख सचिव एपी सिंह भी भाग ले रहे हैं।
प्रधानमंत्री NarendraModi इस रविवार सुबह ग्यारह बजे Akashwani पर मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। इस मासिक कार्यक्रम की ये सत्तावनवीं कड़ी होगी। ये कार्यक्रम Akashwani और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क से प्रसारित किया जाएगा। इसके साथ ही ये Akashwani की website W W dot All India Radio dot G O V dot I N पर भी सीधा प्रसारित किया जाएगा। इसके अलावा प्रधानमंत्री कार्यालय, सूचना और प्रसारण मंत्रालय, Akashwani तथा दूरदर्शन के यूट्यूब चैनलों पर भी इस कार्यक्रम का प्रसारण होगा। कल सर्वपितृ मोक्ष और शनिचरी अमावस्या है। अगले दिन रविवार से नवरात्रि पर्व शुरू होने के मद्देनजर प्रदेश में भीड़ के बेहतर प्रबंधन और यातायात व्यवस्था बनाए रखने के लिए सभी जिलों को आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। राज्य पुलिस द्वारा जारी किए गए निर्देशों में कहा गया है कि त्योहारों के मद्देनजर सभी जिलों में पुलिस प्रशासन आवश्यक व्यवस्थाएँ करे, जिससे अप्रिय घटनाओं को रोकने में मदद मिले। निर्देशों में कहा गया है कि सर्वपितृ मोक्ष और शनिचरी अमावस्या के कारण बड़ी संख्या में श्रद्धालु आज शाम से ही राज्य में विभिन्न नदियों के घाटों और धार्मिक स्थलों पर जुटना प्रारंभ हो जाएँगे। निर्देशों में राज्य में प्रमुख धार्मिक स्थलों और संवेदनशील सार्वजनिक स्थानों पर समुचित सुरक्षा व्यवस्था करने और तलाशी के निर्देश भी दिए गए हैं। ये समाचार आप Akashwani Bhopal से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNews Bhopal पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIRNews ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं। समाचारों में एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव ने झाबुआ में उप निर्वाचन के दौरान निर्वाचन व्यय की सख्ती से निगरानी करने के निर्देश दिए हैं। श्री कांताराव ने आज निर्वाचन व्यय की निगरानी से जुड़ी तमाम एजेंसियों के प्रतिनिधियों के साथ विस्तृत चर्चा की। इस विधानसभा क्षेत्र में 21 से 25 सितंबर तक आबकारी और पुलिस विभाग ने बारह लाख छियानवे हजार से अधिक मूल्य की शराब जब्त की है। श्री राव ने मतदाताओं को प्रलोभन देकर मतदान को प्रभावित करने वाली हर गतिविधि को सख्ती से रोकने और नियमानुसार कार्रवाई करने के निर्देश दिए। झाबुआ विधानसभा उपचुनाव के लिए 21 अक्टूबर को मतदान होना है। छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित दंतेवाड़ा विधानसभा उपचुनाव में आज हुई मतगणना में Congress उम्मीदवार देवती कर्मा विजयी हुई हैं। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी भाजपा की ओजस्वी मंडावी को ग्यारह हजार एक सौ बानवे मतों से हराया। Congress उम्मीदवार को पचास हजार अट्ठाईस वोट मिले, जबकि भाजपा की ओजस्वी मंडावी को अड़तीस हजार आठ सौ छत्तीस वोट मिले। इस चुनाव में कुल नौ प्रत्याशी चुनावी मैदान में थे।
राजगढ़ जिले में बच्चों को कुपोषण से मुक्त करने के लिए जिला कलेक्टर ने एक नई मुहिम शेम फ्री राजगढ़ शुरू की है। इसके तहत शासकीय अधिकारियों, कर्मचारियों और समाजसेवियों को जिले के कुपोषित बच्चों को गोद लेने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। पेश है एक रिपोर्ट। राजगढ़ जिले को कुपोषण से मुक्त बनाने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। कुपोषण से ग्रसित करीब पौने चार सौ बच्चों को प्रशासन द्वारा गोद लेकर उनकी उचित परवरिश और देखरेख का जिम्मा जिले के अधिकारियों को सौंपने की नई पहल शुरू की गई है। जिले की कलेक्टर निधि निवेदिता ने इस अभियान के बारे में Akashwani को बताया कि
राजगढ़ जिला एक कैंपेन चला रहा है जिसको हमने सैम फ्री राजगढ़ का नाम दिया है। इस कैंपेन जो के अंतर्गत हम लोग ये हमारा कटिबद्धता हमारी रहेगी कि हम 26 जनवरी 2020 तक राजगढ़ जिले को सीवियर एक्यूट मेलनरिश्ड चाइल्ड से मुक्त जो है अपने जिले को हम घोषित करेंगे। और जितने भी 375 बच्चे इस कैटेगरी में राजगढ़ जिले में हमने आइडेंटिफाई किए हैं, उन सब सबके विभिन्न प्रकार के जो ग्रोथ और डेवलपमेंट पैरामीटर्स हैं, कार्यक्रम हम इस कैंपेन के अंतर्गत करेंगे।
इसके अंतर्गत जिला ब्लॉक स्तरीय अधिकारी, एनजीओ, पुलिस विभाग, मीडिया, समाजसेवी आदि को कुपोषित बच्चों को गोद लेने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। जिला महिला बाल विकास अधिकारी चंद्रसेना भिड़े ने बताया कि
राजगढ़ जिले में कुपोषण काफी अधिक है। उन कुपोषित बच्चों में से 375 बच्चे हमारे ऐसे हैं जो अति कुपोषण की श्रेणी में आते हैं। सभी जिला अधिकारी, ब्लॉक लेवल के अधिकारी, मीडिया बंधु, पुलिस विभाग के अधिकारी एवं कर्मचारियों को 375 बच्चे गोद दिए हैं। एक व्यक्ति को एक बच्चा गोद दिया है अस्थायी रूप से, जो उस बच्चे से, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता से, उस बच्चे के माता पिता से मिलेंगे और साथ ही उन्हें समझाइश देंगे कि बच्चे की किस तरह से देखभाल करनी है।
वाकई ये पहल सराहनीय है, जिससे न केवल कुपोषित बच्चों को संपूर्ण आहार मिलेगा बल्कि जिले को कुपोषण के कलंक से छुटकारा भी मिलेगा। राजगढ़ से कमल खस के साथ Bhopal से मैं दीपा सिंह। पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र में मानसून सक्रिय रहा। आज सुबह से राजधानी Bhopal में धूप खिली, लेकिन शाम होते होते बादल घिर आए और जमकर बरसात हुई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने भ्रष्टाचार और अन्य आरोपों को लेकर विभाग के पंद्रह वरिष्ठ अधिकारियों को नौकरी से हटा दिया है। प्रदेश में हनी ट्रैप मामले में आरोपी श्वेता विजय जैन, श्वेता स्वप्निल जैन और बरखा को 30 सितंबर तक, जबकि आरोपी आरती दयाल और मोनिका यादव को 1 अक्टूबर तक पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया है। देवास जिले में तीन दिवसीय जिला स्तरीय बैडमिंटन प्रतियोगिता आज शुरू हुई। सागर में आज सड़क सुरक्षा पर कार्यशाला आयोजित की गई। सीहोर जिले में भी महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पर मद्य निषेध सप्ताह का आयोजन दो से आठ अक्टूबर तक किया जाएगा। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर।
प्रधानमंत्री NarendraModi अब से कुछ देर बाद संयुक्त राष्ट्र महासभा के अधिवेशन को करेंगे संबोधित। पर्यटन के क्षेत्र में प्रदेश को मिले दस राष्ट्रीय पुरस्कार। झाबुआ में चुनावी तैयारियाँ जोरों पर, अब तक बारह लाख से ज्यादा की शराब जब्त। और राजगढ़ में कुपोषण के खिलाफ शुरू हुआ शेम फ्री राजगढ़ अभियान। इस बुलेटिन में इतना ही। Akashwani Bhopal से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए कल सुबह सात बजकर पांच मिनट पर। नमस्कार।